अरे ओ स्रीजी वाले भीया तने कोई बिजनिस आइडिया हम जैसे गाओं के कम पड़े लिखे किसान आदमी को भू बताये देऊ ताके हम जैसा आदमी अपनी खेती हारी के काम के साथ-साथ कुछ जादर पैसे भी कमा सके और उसके अलावा काम ऐसा बताना जिसमें बहुत ज़्यादर पैसे का खर्चा ना हो कम से कम पैसे में काम हो जाए और ज़्यादर से ज़्यादर बचत हो जाए और हमारी खेती हारी का काम भी न खराब हो तो भाईयों आपकी भी समस्या अगर इन भाई साब की तरह है तो आज हम उस समस्या का बढ़ाई अच्छा समाधान लेके आए हैं आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे बिजनिस के बारे में जिसके लिए आपको ज़्यादा एजुकेशन की आवसेकता नहीं है जिसको आप अपने घर से कर सकते हैं अपने गाउं से कर सकते हैं चाहें तो घर की महलाएं और बच्चे भी इस काम को बड़ी आसानी से कर सकते हैं दोस्तों ये बिजनिस है solar dryer से related बिजनिस इसके लिए आपको कुछ भी एक्स्टा समय देने के आज सकता नहीं होगी मोटे मोटे रूप में पहले हम ये समझ लेते हैं कि solar dryer एक तरह का dryer है जो सूरज की रोशनी से चलता है ये चीज तो हमने पुराने समय से ही देखी है कि घरों में बहुत सारी सब्धियों को सुखा कर रखा जाता है ताके औप सीजन पर उनको यूज किया जा सके लेकिन जगे हम सब्घियों को खुले में सुखाते हैं तो स्थूड प्रोडक्टे को सुखाने के लिए समय ही बहुत जाद़ लगता है Solar Dryer इन सारी चीजों से हमको बचाता है तो आज की वीडियो में हम Solar Dryer से लिरेटेट फुल डिटेल जानेंगे कि किस तरह इस बिजनिस को कम से कम रेट में घर बैटे बहुत ही आसानी से किया जा सकता है तो अब एक नया concept trend में आ रहा है Solar Dryer का concept Solar Dryer लकड़ी, लोहे या स्टील की चादर से बनी और स्टील की जाली से बने काले रंग के बॉक्से होते हैं जिस पर उपर की तरफ बिसेस प्रकार का ग्लास लगा रहता है Solar Dryer सूर के ताप को कई गुना बढ़ा कर वॉक्स के अंदर का तापमान बढ़ा देता है जिससे अंदर के food products आसानी से और जल्दी सूख जाते हैं Solar Dryer के अंदर फलों और सबजीयों को सुखाने के लिए उनके slices में उनको काट लिया जाता है और उनको single बिछा कर सुखा लिया जाता है जहां खुले आसमान में फलों और सबजीयों को सुखाने में 10 से 15 दिन का समय लगता है Solar Dryer के थुरू ये समय घटकर 3 या 4 दिन का रह जाता है मतलब 3 या 4 दिन में फल और सबजी लगबग पूरी तरह सूख जाते हैं वो डिपेंड करता है कि उसके अंदर मौश्चर कितना है Solar Dryer पूरी तरह पैक होने के कारण इसमें सूखने वाले पदार्थ दूल, मिट्टी, मक्खी, कीडे, मकोड़ों से तो बचे ही रहते हैं बेमौसम होने वाली बारिस से भी पदार्थ का बचाव होता है जिससे सूखने वाले पदार्थ की गुडवर्ता बनी रहती है सूखने वाले प्रोड़क्ट की हुमिडिटी को हटाने के लिए इस ड्रायर में सोलर या एलेक्रिक फैंस का भी यूज किया जाता है अगर बात की जाए कि सोलर ड्रायर में भी या सुखाया क्या क्या जाता है तो सोलर ड्रायर में बहुत सारे फ्रूट्स और सबजियों को सुखाया जा सकता है जैसे के पालक, धनिया, मैथी, अंगूर, टमाटर, आलू, प्याज, लहसुन, सेब, आम, गाजर, करेला, लौकी, तोरई, सिम्ला मिर्च, हरी मिर्च, चुकंदर, गोभी, पत्ता गोभी और भी बहुत सारे फलों और सबजियों को सोलर ड्रायर में सुखाया जा सकता है सीजन पर जब फल और सबजियों बहुत सस्ते होते हैं मार्केट में आपको अपनी लागत के अकॉर्डिंग रेट नहीं मिल पा रहा उस समय सोलर ड्रायर बहुत अच्छा काम करता है solar dryer के थुरू आप फलों और सब्जीयों को सुखा कर रख सकते हैं और जब season चला जाता है उस समय जब इसकी demand आती है तब आप इनको बहुत महेंगे rate पर बेश सकते हैं अभी जब lockdown का समय आया था तो जिन किसान भाईयों के पास पहले से ये technique उपलब थी उन्होंने बहुत अच्छा पैसा बनाया क्योंकि lockdown के समय फल और सब्जीयां बाहर बिक नहीं सकते थे उनके पास storage थी तो उन्होंने अपने घर पर उनको सुखाया और जब lockdown खुला उस समय उन्होंने इनको बेच कर बहुत अच्छा मुनाफा लिया भाईयों solar drive के थूखे हुए food products को फलों को और सब्जीयों को आप चाहें तो raw form में बहुत आसानी से सेल कर सकते हैं और अगर आपको महसूस होता है कि raw से जादे आपको उसका powder बना के अगर सेल करें तो rate अच्छा मिलेगा तो आप उसको piece कर powder की फॉब में भी सेल कर सकते हैं अगर सेल करने की बात की जाए तो online और offline दोनों ही तरीकें से आप इन सूखे हुए फलों और सब्जीयों को सेल कर सकते हैं online सेल के लिए आप किसी भी e-commerce site का सहारा ले सकते हैं जैसे Amazon, Flipkart, eBay किसी भी e-commerce site के थुरू आप अपने तयार food products को सेल कर सकते हैं और अगर offline सेल करने की बात करी जाए तो आप थोग की किराना व्यापारियों को उसके अलावा malls में, food market में, super market में बहुत ही आसानी से सेल कर सकते हैं आपके तयार के हुए पदार्स की गुडवर्टा बनी रहती है इसलिए उसके rate बहुत अच्छे मिलते रहते हैं तो दोस्तों solar dryer को देखने के लिए हम आ चुके हैं अपने desktop पर जैसा कि हम यहाँ पर पहला solar dryer देख रहे हैं इसका price 15,700 रुपए है डीलर का contact number अगला vegetable solar dryer इसका भी price 15,000 रुपीज है 6 inches का fan लगा हुआ है solar dryer के अंदर next solar dryer देखते हैं यह solar dryer company आपके order के according solar dryer तयार करती है इनका price 520 रुपए पर square feet है मतलब आपका solar dryer जितने भी square feet का बनता है उस साब से इनका charge हो जाएगा और आप अपनी जरूरत के according छोटा या बड़ा solar dryer इनसे बनवा सकते हैं next solar dryer देख रहे हैं हमें या पर इसका price 16,000 रुपए है अगर dryer capacity की बात की जाए तो 10 kg इसकी dryer capacity है 55 degree Celsius इसके इंदर temperature maintain होता है दोस्तों solar dryer बनाना कोई rocket science नहीं है आप उसकी थोड़ी सी knowledge लेकर अपने local carpenter से या आपके हैं जो कोई local iron mystery है आप उससे भी solar dryer को तयार करवा सकते हैं और अगर आप बना हुआ solar dryer खजिना चाहते हैं तो market में बहुत सारे solar dryer available हैं आप अपने जरूरत के according यहां से purchase कर सकते हैं जैसा कि हम यह अगला solar dryer देख रहे हैं इसका price 24,960 रोपे है 10 kg इसकी capacity है अगर इसके अंदर के temperature की बात की जाए तो 55 to 75 degree Celsius इसके अंदर का temperature maintain होता है next solar dryer देख रहे हैं हम इसका price 20,000 रोपीज है capacity इसकी 5 kg है temperature इसका 50 to 60 degree Celsius maintain रहता है अगर size की बात की जाए तो 4 feet by 5 feet इसका size है next solar dryer देख रहे हैं हम यहां पे यहां पे यह solar dryer trees provide करा रहे हैं एक tray का price 15,000 रोपीज है यहां पे यह solar dryer tray available है tray के उपर आपको यह glass available है यहां पे उन्होंने mention भी किया है कि किस तरह से आप अपने food products को dry कर सकते हैं next solar dryer देख रहे हैं इसका price 38,000 रोपीज है इसकी dryer capacity जादा है 15 to 20 kg इसकी drying capacity है उसके अलाबा operating temperature भी इसका काफी अच्छा है 85 degree Celsius इसका temperature रहता है solar dryer के थुरू आपको जो भी product सूपता है वो पच्छियों से भी सुरक्षित रहता है इन सारे solar dryers का link हमने अपने description box में दे रखा है आप वहां से particular side पर जाकर particular dealer से contact करके particular solar dryer की और ज़्यादर detail पता कर सकते हैं और purchase कर सकते हैं भाईयों इस काम को छोटे पैवाने पर करने के लिए किसी भी तरह के किसी license की जरूवत नहीं है आप घर बैठे ही इस काम को बहुत आसानी से कर सकते हैं लेकिन अगर आप बड़े पैवाने पर काम कर रहे हैं आपको large scale पर अपने business को लेके जाना है तो उसके लिए आपको कुछ general licenses की जरूवत पड़ेगी जैसे उध्योग आधार, GST registration उसके अलावा आपको trademark registration लेने की भी आवस्यक्ता होगी जिससे आप अपने तयार food product को अपने ही brand name से बहुत आसानी से sale कर पाएंगे तो भाईयों solar dryer के इस काम को आप अपने घर से बेहत कम budget में start कर सकते हैं आप चाहें तो घर की महलाएं भी इस काम को कर सकते हैं और आपके extra काम भी इससे disturb नहीं होगे solar dryer के थुरू किसी प्रोड़क्ट को सुखाने का सबसे अच्छा benefit यह है कि आपको daily साम को product को उठा के नहीं रखना आप solar dryer में रखा रहने दीजिए अगले दिन फिर धूप निकलेगी और solar dryer फिर से अपना काम start कर देगा दूसरी चीज solar dryer के थुरू यह है कि आप जिस भी food product को सुखा रहे हैं आपको उसको बार बार पलटने की जरूरत नहीं है दिन में बस एक बार पलट दें आपका product बहुत आसानी से सूख जाएगा solar dryer के थुरू अच्छी से अच्छा food product तीन दिन में या चार दिन में सूख जाता है वो depend करता है कौन से food product में कितना ज़्यादा मौशर है जितना ज़्यादा मौशर होगा सूखने में थोड़ा सा समय उतना बढ़ जाएगा तो भाईयों इस business को करके आप अपने लिए extra income बहुत आसानी से generate कर सकते हैं अरे बाँ भाईया जे तो आपने पैसे कमाने का बहुत अच्छा तरीका बताया इस solar dryer वाले काम को थो हम अपने घर से ही कर सकते हैं और इस से हमारा खेती हारी का काम भी नहीं खराब होगा ये तरीका बताने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद भाईया तो भाईया आप भी अगर ऐसी ही ब्यापार से जुड़ी हुई जानकारी चाहते हैं तो स्रीजी वाले भाईया के चैनल को अभी सबस्क्राइब कीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करने के साथ-साथ अपने यार दोस्तों में सेर जरूर कीजिए तो फिर मिलेंगे भाईया के अगले वीडियो में तब तक सब भाईयों को अपनी दरब से राम राम